जोहार दोस्तों, आप सभी को फिर से एक बार joharexam में स्वागत है। सब लोग कैसे हैं? मेरे ख्याल से अच्छे होंगे, से अपना प्रिपरेशन कर रहे होंगे। तो दोस्तों रोजाना क्लास में फिर से आप लोग के लिए और समाजशास्त्र यानी कि दोस्तों सोशोलॉजी की इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके आया हूँ, जो कि दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाला है, ठीक है। ये आप लोग का आगामी आने वाले Jharkhand Mahila सुपरवाइजर के एग्जामिनेशन में दोस्तों आप लोग का यहाँ से आप लोग प्रश्न देखने को मिलेगा, ठीक है। तो दोस्तों ये हम लोग जो कि Jharkhand Mahila सुपरवाइजर दोस्तों यूनिट सेकेंड का, ठीक है, यूनिट सेकेंड का हम लोग को क्वेश्चन है जो कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। और जो कि आप लोग टॉपिक है समाजशास्त्र के क्षेत्र में पथ प्रदर्शक योगदान पर आधारित कुछ आप लोग एमसीक्यू और लेके आए हैं, ठीक है, जो कि आप लोग की एग्जामिनेशन में आप लोग को यहाँ से देखने को मिलने वाला है, ठीक है। तो जितने भी Jharkhand Mahila सुपरवाइजर की तैयारी करने वाले कैंडिडेट होंगे सभी के पास आप लोग इस वीडियो को शेयर कीजिए, और जिनका ऑनर्स सोशोलॉजी है, ठीक है। और दोस्तों क्लास टाइमिंग की बात करते हैं दोस्तों, क्लास ये आप लोग का रोज़ आठ बजे, ठीक है, और रोज़ आठ बजे दोस्तों आप लोग का सोशोलॉजी का क्लास होगा, ठीक है। Then आप लोग का नौ बजे दोस्तों होम का होम साइंस का होगा, ठीक है। और सात बजे दोस्तों आप लोग का साइकोलॉजी का क्लास होगा, तो आप लोग इसको ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए दोस्तों हम लोग एक एक करके क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, ठीक है। तो देखिए दिया हुआ है क्वेश्चन, किस समाजशास्त्री को समाजशास्त्र के पिता के रूप में जाना जाता है? बताइए, किस समाजशास्त्री को समाजशास्त्र के पिता के रूप में जाना जाता है? ऑप्शन में दिया हुआ है आप लोग का, क्या दिया हुआ है, Max Weber, Emile Durkheim, Auguste Comte या फिर कार्ल मार्क्स। तो इसका आप लोग करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बताइए? इसका आप लोग करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका करेक्ट आंसर आप लोग को हो जाएगा अगस्टे कॉम्टे, ठीक है, जो कि सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर प्रश्न की बात करते हैं। नेक्स्ट नंबर प्रश्न में आप लोग को दिया हुआ है, मैक्स वेबर ने किस अवधारणा को प्रस्तुत किया जो समाजशास्त्र के अध्ययन में महत्वपूर्ण है? संरचनात्मक, कार्यात्मक या फिर वर्ग संघर्ष या फिर सामाजिक क्रिया या फिर सामाजिककरण। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आप लोग का सामाजिक क्रिया यानी कि social action, right. C number option बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। और दोस्तों आप लोग लास्ट में कमेंट करके बताइएगा कि आप लोग का कितना क्वेश्चन सही हुआ नहीं हुआ, ठीक है। नेक्स्ट है, देखिए नेक्स्ट दिया हुआ द कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो के सहलेखक कौन थे? Max Weber, Emile Durkheim, Auguste Comte या फिर कार्ल मार्क्स। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आप लोग का कार्ल मार्क्स, ठीक है। डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा Karl Marx, right. Third number question का हम लोग का आंसर कार्ल मार्क्स हो जाएगा, जो कि डी नंबर आंसर हम लोग का बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग का दिया हुआ है, देखिए, किस समाजशास्त्री ने आत्महत्या यानी कि सुसाइड पर एक विस्तृत अध्ययन किया है? किस समाजशास्त्री ने दोस्तों? मैक्स वेबर ने, एमिल दुर्खिम ने, अगस्टे कोम्टे ने, हर्बर्ट स्पेंसर ने। इसका क्या करेक्ट आंसर हो जाएगा? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर आप लोग हो जाएगा क्या? एमिल दुर्खिम ने दोस्तों, जो कि ये आत्महत्या पर दोस्तों इन्होंने एक विस्तृत एंड डिटेल्स तरीके से दोस्तों इन्होंने स्टडी किया है, ठीक है। इसीलिए हम लोग का बी नंबर ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की ओर हम लोग बढ़ते हैं दोस्तों। नेक्स्ट प्रश्न है आप लोग का, देखिए, एमिल दुर्खिम ने सामाजिक तथ्यों यानी कि सोशल फैक्ट्स किस प्रकार परिभाषित किया है? व्यक्तिगत धारणाओं के रूप में, सामाजिक संरचनाओं और संस्थाओं के रूप में, या फिर सी में दिया हुआ आर्थिक गतिविधियों के रूप में, या फिर राजनीतिक विचारधाराओं के रूप में। तो दोस्तों इस प्रश्न के आंसर जो आप लोग को हो जाएगा बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि सामाजिक संरचनाओं और संस्थाओं के रूप में, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न की ओर हम लोग बढ़ते हैं दोस्तों। नेक्स्ट प्रश्न आप लोगों को दिया हुआ है, अगस्त कॉम्टे ने समाजशास्त्र को किस आधार पर वर्गीकृत किया है? सामाजिक अस्थायित्व और सामाजिक परिवर्तन, वर्ग संघर्ष और क्रांति, व्यक्तिवाद और सामूहिकता, या फिर धार्मिक और धर्मनिरपेक्ष। तो दोस्तों इस प्रश्न के आंसर हो जाएगा आप लोग का सामाजिक अस्थायित्व और सामाजिक परिवर्तन, यानी कि दोस्तों ए नंबर ऑप्शन हम लोग का बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है, नेक्स्ट दिया हुआ है देखिए, हर्बर्ट स्पेंसर के सिद्धांत किस सिद्धांत पर आधारित है? सामाजिक तथ्यों पर, या फिर सामाजिक क्रिया पर, या फिर समाज का जैविक दृष्टिकोण पर, या फिर वर्ग संघर्ष पर। तो इसका आप लोग करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, सेवन नंबर का करेक्ट आंसर हो जाएगा सी नंबर, यानी कि समाज का जैविक दृष्टिकोण, ठीक है, और यानी कि सी नंबर ऑप्शन हम लोग का बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है, देखिए नेक्स्ट दिया हुआ है, नेक्स्ट आप लोग को दिया हुआ मैक्स वेबर ने किस प्रकार की प्रभुत्व यानी अथॉरिटी को तीन भागों में विभाजित किया? परंपरागत, करिश्माई और कानूनी राष्ट्रीय, या फिर धार्मिक, आर्थिक और राजनीतिक, या फिर सामाजिक, सांस्कृतिक और ऐतिहासिक, या फिर व्यक्तिगत, सामूहिक और संस्थागत। तो इसका करेक्ट आंसर आप लोग क्या हो जाएगा? परंपरागत, करिस क्या है, करिश्माई और कानूनी राष्ट्रीय, ठीक है। ए नंबर ऑप्शन आप लोग का एट नंबर का बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की बात करते हैं। नेक्स्ट प्रश्न आप लोग को दिया हुआ है, किसने समाजशास्त्र में संरचनात्मक कार्यात्मक यानी कि स्ट्रक्चरल फंक्शनलिज्म का सिद्धांत प्रस्तुत किया? किसने समाजशास्त्र में संरचनात्मक कार्यात्मकता का सिद्धांत प्रस्तुत किया है दोस्तों? ऑप्शन में दिया हुआ आप लोगों का Emile Durkheim, Karl Marx, Max Weber, Talcott Parsons. जिसका करेक्ट आंसर आप लोग हो जाएगा डी नंबर ऑप्शन, ठीक है, डी नंबर ऑप्शन हो जाएगा तालकोट।
नेक्स्ट नंबर प्रश्न की बात करते हैं। नेक्स्ट नंबर दिया हुआ आप लोग का, देखिए कार्ल मार्क्स ने किस सिद्धांत के माध्यम से समाज के आर्थिक आधार और अधिसंरचना का विश्लेषण किया? ऑप्शन दिया हुआ है आप लोग का, <clears throat> देखिए संरचनात्मक, कार्यात्मक, सामाजिक क्रिया, ऐतिहासिक भौतिकवाद या फिर डीम दिया हुआ प्रतीकात्मक पारस्परिकता। जिसका आप लोग करेक्ट आंसर हो जाएगा टेन नंबर का सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि ऐतिहासिक भौतिकवाद, ठीक है, यानी कि हिस्टोरिकल materialism. C number option ten का बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो, तो दोस्तों एक बात अगर आप लोग जान लीजिए, ठीक है दोस्तों, अगर आप लोग Jharkhand Mahila सुपरवाइजर में दोस्तों आप लोग एक सीट पक्का करना चाहते हैं, ठीक है, फिर से बोल रहे हैं, एक सीट दोस्तों अगर आप लोग पक्का करना है चाहते हैं तो दोस्तों joharexam team के द्वारा दोस्तों, joharexam के टीम के द्वारा दोस्तों आप लोग को सोशोलॉजी हो गया और साइकोलॉजी हो गया, होम साइंस हो गया, आप लोग का होम साइंस हो गया, साइकोलॉजी, सोशोलॉजी और पेपर टू हिंदी के दोस्तों नोट्स तैयार किया गया है, ठीक है। और दोस्तों ये बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाला है नोट्स, जो कि ये आप लोगों का क्योंकि सिलेबस बेस्ड ही बनाया गया, जितने भी सिलेबस आप लोग को दिया हुआ है jssc के द्वारा, यानी कि झारखंड कर्मचारी चयन आयोग के द्वारा दोस्तों, तो सारा आप लोग सिलेबस नोट्स में आप लोग कवर किया गया है। तो निश्चित ही रूप से दोस्तों आप लोग को प्रश्न वहाँ से बाहर कुछ भी नहीं देखने को मिलेगा, ठीक है। बशर्ते आप लोग को जो, अ, नोट्स में बतलाया गया है, जो, अ, नोट्स है वो आप लोग को अच्छे तरीके से रीड करने की आवश्यकता है, ठीक है। तो आप लोग निश्चित ही रूप से आप लोग सफलता प्राप्त कर लीजिएगा, ठीक है। तो दोस्तों उसके लिए आप लोग करना क्या है, नोट्स कैसे प्राप्त करना है, तो दोस्तों उसके लिए एक नंबर दे रहे हैं, ठीक है, eight seven eight nine one two five two two nine, ठीक है। इस नंबर पे दोस्तों आप लोग क्या करना है, जो भी सब्जेक्ट का चाहिए, चाहे आप लोग सोशोलॉजी का चाहिए, आ, या फिर साइकोलॉजी या फिर होम साइंस या फिर पेपर टू के लिए हिंदी, ठीक है। तो उसके लिए क्या करना है, आप लोग को टू हंड्रेड पेमेंट करना है, ठीक है। कितना करना है, टू हंड्रेड पेमेंट करके दोस्तों इसी नंबर पर दोस्तों आप लोग का स्क्रीनशॉट डाल देना है। Then दोस्तों स्क्रीनशॉट डालने के बाद दोस्तों आप लोग को, अ, और बता देना है कि किस सब्जेक्ट का चाहिए, ठीक है। उसके बाद दोस्तों joharexam team के द्वारा दोस्तों तुरंत ही दो मिनट के अंदर में आप लोगों को नोट्स प्रोवाइड करवा दिया जाएगा, ठीक है। और इसके अलावा दोस्तों अगर आप लोग टेस्ट सीरीज ज्वाइन करना चाहते हैं, ठीक है, तो टेस्ट सीरीज, अ, दोस्तों आप लोग का बना हुआ है। पेपर वन की बात करते हैं दोस्तों, पेपर, अ, टू की बात करते हैं, पेपर थर्ड की बात करते हैं, तीनों के लिए बना है, ठीक है। आप लोग जिसका भी चाहिए दोस्तों आप लोग को उसी तरह से करना है। यही नंबर पे फिर से नोट डाउन कर देते हैं, eight seven eight seven eight nine one क्या है, eight seven eight nine one two five two two nine, ठीक है। इस नंबर पे दोस्तों आप लोग करना क्या है कि टेस्ट सीरीज चाहिए तो आप लोग वही करना है, टू हंड्रेड पेमेंट करना है, जो जो चीज़ की चाहिए। अगर आप लोग होम साइंस का चाहिए, ठीक है, होम साइंस का पेपर थर्ड के लिए तो होम साइंस में आप लोग क्या रहेगा, होम साइंस का हंड्रेड क्वेश्चन रहेगा। देन उसके बाद मैथ का बीस क्वेश्चन रहेगा, जीके का बीस रहेगा, साइंस का दस रहेगा। यानी कि दोस्तों जो एग्जामिनेशन में आएगा उसी प्रकार का आप लोग को देखने को मिलेगा, ठीक है। चाहे सोशोलॉजी का चाहिए तो सोशोलॉजी का आप लोग को पेमेंट करके आप लोग को बता देना है कि सर हमको सोशोलॉजी का चाहिए, ठीक है, तो पेपर थर्ड के लिए वो आप लोग को मिल जाएगा, ठीक है, है ना। देन अगर आप लोग पेपर टू के लिए हिंदी की चाहिए तो हिंदी का मिल जाएगा, और आप लोग पेपर वन के लिए चाहिए तो उसके लिए भी आप लोग को टेस्ट सीरीज मिल जाएगा, ठीक है। उसके लिए दोस्तों टेस्ट सीरीज के लिए भी वही टू हंड्रेड पेमेंट करना है। पेमेंट करके दोस्तों आप लोग इसी नंबर पे डाल देना और बता देना है कि सर हमको इस सब्जेक्ट के लिए चाहिए टेस्ट सीरीज, ठीक है, आप लोगों को मिल जाएगा। जैसे आप लोग पेमेंट कीजिएगा वैसे ही आप लोग को जो ग्रुप बना हुआ है पेड ग्रुप टेलीग्राम का, उसमें आप लोग को ऐड कर दिया जाएगा और वहाँ से आप लोग अपना जो तैयारी किए हैं उसको आकलन कर सकते हैं, जाँच कर सकते हैं और अपना प्रैक्टिस को मजबूत कर सकते हैं। कहा जाता है ना, किसी भी फतह करने के लिए एक प्रैक्टिस की आवश्यकता होता है, अच्छे रणनीतिकार की आवश्यकता होता है, है ना। बिना प्रैक्टिस का, बिना अभ्यास का कुछ भी संभव नहीं है, है ना। प्रैक्टिस कीजिएगा तो ही आप लोग कुछ हाथ लगने वाला है, अदरवाइज भूल जाइए, ठीक है, ठीक है ना। तो आप लोग समझ रहे हैं क्या मैं बोलना चाह रहा हूँ। प्रैक्टिस आप लोग को निरंतर करते रहना है, ठीक है। देन दोस्तों आप लोग उसके बाद आप लोग ग्रुप में जोड़ देने के बाद दोस्तों आप लोग को वहाँ से आप लोग अपना टेस्ट दे सकते हैं, ठीक है। और एग्जामिनेशन में यहाँ से आप लोग को प्रश्न देखने को मिलेगा, ठीक है। और टेस्ट देने से ये फ़ायदा होता है दोस्तों आप लोग का क्वेश्चनों को पता चलता है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कौन सा है, कौन सा टॉपिक से प्रश्न आता है नहीं आता, उसका भी आप लोग का पता चल जाएगा, ठीक है। मान के चलिए कोई भी सब्जेक्ट में आप सब्जेक्ट बोल रहे हैं, कोई भी टॉपिक में अगर आप लोग वीक है, है ना, तो टेस्ट दीजिएगा तभी तो पता चलेगा। या फिर कोई सब्जेक्ट में वीक है, मैथ में वीक है कि साइंस में है कि जीके में है कि सोशोलॉजी में है, है ना, क्या सब्जेक्ट में है, टेस्ट दीजिएगा तभी ना पता चलेगा। टेस्ट दिए उसके बाद नंबर कम आए तो देखिए मेरा गलती कहाँ हो रहा है। उसके बाद देन दूसरा सेट दीजिएगा, उसके बाद आप लोग को वहाँ विश्लेषण करना है कि मेरा पे यहाँ पे गलती हो रहा है, ठीक है। और वही गलती को सुधारना, टेस्ट का मतलब वही क्या होता है, गलती को सुधारना, है ना। जो एग्जामिनेशन में गलती कीजिएगा वो आप लोग यहीं सुधार के जाना है, है ना। इसीलिए टेस्ट सीरीज़ को आप लोग को ज्वाइन करना तो अनिवार्य है। जितने भी कैंडिडेट हैं, है ना, सोशोलॉजी की बात करते हैं, चाहे होम साइंस की बात करते हैं, चाहे साइकोलॉजी की बात करते हैं, जितने भी कैंडिडेट सभी के लिए टेस्ट सीरीज़ ज्वाइन करना बहुत ही ज़रूरी है, है ना, अगर एक सीट पक्का करना है तो, ठीक है।
क्योंकि बिना प्रैक्टिस का आप लोग को कुछ नहीं होने वाला। फिर से बोलना चाह रहे हैं, कोई भी एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं, बात की किसी भी गवर्नमेंट एग्जामिनेशन की तैयारी कर या फिर कोई भी काम कर रहे हैं तो उसमें आप लोग निरंतर प्रैक्टिस करना होगा, तब जाके आपको सफलता हाथ लगेगा, अदरवाइज भूल जाइए, राइट। तो चलिए हम लोग नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, ठीक है। तो देखिए हम लोग का नेक्स्ट टॉपिक है यूनिट टू का सैद्धांतिक प्रारंभ एवं विकासवाद, ठीक है। इससे रिलेटेड हम लोग क्वेश्चन देखेंगे, ठीक है। MCQ set on theoretical foundation and theories of evolution, ठीक है। इसका कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्न है जो कि एग्जाम ऑफ दृष्टि से बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वो आप लोग को बतलाएंगे, ठीक है। तो देखिए किस वैज्ञानिक को विकासवाद का जनक माना जाता है? किस वैज्ञानिक को विकासवाद का जनक माना जाता है? चार्ल्स डार्विन, जीन बैप्टि क्या है Baptiste Lamarck, Alfred Russel Wallace, Gregor Mendel. तो इसका करेक्ट आंसर आप लोग क्या हो जाएगा? तो इसका आप लोग करेक्ट आंसर हो जाएगा आप लोग का चार्ल्स क्या है, चार्ल्स डार्विन, ठीक है। ए नंबर ऑप्शन आप लोग को बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है चार्ल्स डार्विन की पुस्तक on the origin of species किस वर्ष प्रकाशित हुई थी? 1831 ईस्वी में, अठारह सौ उनसठ में, 1901 में, 1920 ईस्वी में। तो इसका करेक्ट आंसर आप लोग क्या हो जाएगा? 1901 ईस्वी में, ठीक है। कितना हो जाएगा दोस्तों आप लोग का? 1901 नहीं होगा, ठीक है, ये आप लोग का अठारह सौ उनसठ होगा, ठीक है। बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा 1820, 1820 बोल रहे हैं, अठारह सौ उनसठ। नेक्स्ट है डार्विन के विकासवाद के सिद्धांत का मुख्य आधार क्या है? जीन परिवर्तन, प्राकृतिक चयन या फिर आनुवंशिक बहाव या फिर उत्परिवर्तन। तो इसका करेक्ट आंसर आप लोग को हो जाएगा आ, क्या हो जाएगा? प्राकृतिक चयन, यानी कि बी नंबर ऑप्शन दोस्तों आप लोग को बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट नंबर प्रश्न की ओर हम लोग बढ़ते हैं। नेक्स्ट नंबर प्रश्न दिया हुआ है, <clears throat> देखिए लेमार्क के सिद्धांत के अनुसार विकास किस प्रक्रिया से होता है? प्राकृतिक चयन के द्वारा या फिर उपयोग और अपयोग के द्वारा या फिर उत्परिवर्तन के द्वारा या फिर आनुवंशिक बहाव के द्वारा। तो इसका करेक्ट आंसर आप लोग को हो जाएगा उपयोग और अउपयोग के द्वारा, ठीक है। बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है, नेक्स्ट देखिए विकासवाद के सिंथेटिक सिद्धांत यानी कि मॉडर्न मॉडर्न सिंथेटिक्स का उद्देश्य क्या है? केवल जैविक विकास का अध्ययन, जैविक और सांस्कृतिक विकास को एकत्रित करना, या फिर जैविक विकास और आनुवंशिकी को एकत्रित करना, या फिर केवल सांस्कृतिक विकास का अध्ययन। जिसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आप लोग का जैविक विकास और आनुवंशिकी को एकत्रित करना, यानी कि एक जगह जैविक विकास और आनुवंशिकी को करना, ठीक है। सी नंबर ऑप्शन आप लोग का बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर प्रश्न की ओर हम लोग बढ़ते हैं।
देखिए दिया हुआ है, किस वैज्ञानिक ने स्वतंत्र रूप से डार्विन की तरह ही प्राकृतिक चयन के सिद्धांत का प्रस्ताव रखा? Jean Baptiste Lamarck, Alfred Russel, Gregor Mendel, Thomas Huxley. तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अल्फ्रेड रसेल, ठीक है, वालेस, यानी कि बी नंबर ऑप्शन हम लोग का बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न की ओर हम लोग बढ़ते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, देखिए, कौन सी अवधारणा विकासवादी जैविक संरचनाओं के धीमे और क्रमिक उत्परिवर्तन क्रमिक परिवर्तन को स्पष्ट करती है? विस्फोटक विकास, सुसंगत विकास, उपयोग और अउपयोग, या फिर आनुवांशिक बहाव। तो इसका करेक्ट आंसर आप लोग क्या हो जाएगा? सुसंगत विकास, ठीक है, बी नंबर ऑप्शन हम लोग को बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर प्रश्न की ओर हम लोग बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट नंबर आप लोग प्रश्न दिया हुआ है क्या, जैविक विविधता यानी कि बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी के विकास को किस प्रक्रिया द्वारा समझा जाता? समरूपता, प्राकृतिक चयन, स्थिरता, उन्नति। इसका करेक्ट आंसर आप लोग क्या हो जाएगा दोस्तों? प्राकृतिक चयन, यानी कि बी नंबर ऑप्शन जो होगा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, प्राकृतिक चयन, राइट। नेक्स्ट नंबर प्रश्न की ओर हम लोग बढ़ते हैं। नेक्स्ट नंबर प्रश्न दिया हुआ है, डार्विन ने किस द्वीप द्वीप समूह के अध्ययन से अपने विकासवाद के सिद्धांत का समर्थन किया? हवाई द्वीप समूह, गेला क्या है, गेलापागोस द्वीप समूह, अंडमान द्वीप समूह, मालदीव द्वीप समूह। तो इसका करेक्ट आंसर आप लोग हो जाएगा आप लोग का गेलापागोस द्वीप समूह, राइट। बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर प्रश्न की ओर हम लोग बढ़ते हैं, ठीक है। नेक्स्ट नंबर प्रश्न है, किस सिद्धांत के अनुसार जीवित प्राणियों के विकास का कारण उनके पर्यावरण के प्रति अनुकूल है? ऑप्शन में दिया हुआ लेमार्क का सिद्धांत, उत्परिवर्तनवाद सिद्धांत, डार्विन का सिद्धांत, सहसंयोजक सिद्धांत। तो हम लोग का इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा डार्विन का सिद्धांत, ठीक है, यानी कि सी नंबर ऑप्शन हम लोग का बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। और दोस्तों इसी के साथ आज की क्लास को यहीं पे समाप्त करते हैं, ठीक है। उम्मीद करते हैं दोस्तों ये सेशन आप लोग के लिए बहुत ही हेल्पफुल हो रहा होगा। हेल्पफुल हो रहा होगा दोस्तों इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ताकि जितने भी वो Jharkhand Mahila Supervisors की तैयारी करने वाले कैंडिडेट होंगे सभी के पास वीडियो पहुँच सके और सभी लोग इसका फ़ायदा उठा सकें, ठीक है। क्योंकि एक पढ़े लिखे शिक्षित युवा का पहचान होता है कि अपने साथ साथ सभी लोगों की भला करे, सभी के बारे सोचे, वो एक शिक्षित व्यक्ति होता है, है ना। इसीलिए आप लोगों को वीडियो को शेयर करना है और ये वीडियो कैसा लगा उसको आप लोग कमेंट करके बताना है, ठीक है। जो भी अच्छा बुरा खराब जैसे भी लगा वो आप लोग को बतलाना है, ठीक है, ताकि मैं और आप लोग को जिस तरह का फीडबैक मिलेगा उसके हिसाब से आप लोग के लिए और मैं बेटर से बेटर कोशिश कर सकूं, आप लोग के लिए कंटेंट तैयार कर सकूं और आप लोग को एग्जामिनेशन में हेल्प कर सकूं, राइट।
और इस चैनल में अभी अब अभी तक आप लोग नए होंगे तो बोलेंगे कि joharexam को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, ताकि जब भी इसी प्रकार का वीडियो अपलोड होगा तो आप लोग को सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल सकेगा। तो ठीक है दोस्तों, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय जोहार।